नमस्कार, janbhawanatimes में आपके साथ मैं हूं अंकिता। बुलडोजर का जवाब बुलडोजर से दिया जा रहा है। यूपी में माफियाओं के अवैध कब्जे पर बुलडोजर चलाने के बाद मध्य प्रदेश और गुजरात में दंगाइयों के अवैध कब्जे पर बुलडोजर चला तो फिर दिल्ली के जहांगीरपुरी में अवैध अतिक्रमण पर बुलडोजर चला। लेकिन राजस्थान सरकार ने तो दो कदम आगे बढ़ते हुए मंदिर ही बुलडोजर से ढहा दिया। राजस्थान के अलवर जिले में विकास के नाम पर करीब 300 साल पुराने शिव मंदिर को बुलडोजर से जमींदोज कर दिया गया। राजस्थान में सरकार की इस कार्रवाई के बाद बीजेपी और हिंदूवादी संगठन भड़क गए हैं। बीजेपी ने गहलोत सरकार पर साजिश के तहत मंदिर को तोड़ने का आरोप लगाया है। अब इस मामले पर स्थानीय प्रशासन के साथ साथ कांग्रेस विधायक के खिलाफ भी मामला दर्ज करने की बात सामने आई है। बीजेपी विकास के नाम पर भगवान के मंदिर को तोड़ना दुर्भाग्यपूर्ण बताती हुई नजर आई है। बीजेपी के नेशनल आईटी सेल के चीफ अमित मालवीय ने कहा है कि हिंदुओं की आस्था को ठेस पहुंचाना ही कांग्रेस का सेकुलरिज्म है। मालवीय ने अपने ट्वीट में लिखा है कि राजस्थान के अलवर में विकास के नाम पर तोड़ा गया 300 साल पुराना शिव मंदिर, करौली और जहांगीरपुरी पर आंसू बहाना और हिंदुओं की आस्था को ठेस पहुंचाना यही नहीं कांग्रेस का सेकुलरिज्म है। हालांकि अलवर प्रशासन की दलील है कि राजगढ़ में अतिक्रमण हटाने के लिए ये कार्रवाई की गई है। प्रशासन का कहना है कि करीब 600 फीट के रास्ते पर अतिक्रमण हटाने के लिए जेसीबी का इस्तेमाल किया गया है। अब भले ही राजस्थान में विकास के नाम पर बुलडोजर चलाने की सफाई दी जा रही है, लेकिन इस मामले ने सियासी तूल पकड़ लिया है। शिवालय पर जूते पहनकर चढ़ने और मूर्तियों को कटर से काटने पर स्थानीय लोगों में गुस्सा है। नगरपालिका के ईओ, एसडीएम और राजगढ़ विधायक के खिलाफ थाने में मुकदमा दर्ज करने की तहरीर दी गई है, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। गहलोत सरकार के मंत्री ने वादा किया है कि अगर कोई कानूनी अड़चन नहीं आई तो मंदिर दोबारा बनवाएंगे।